jio के airfiber में वायर बहुत है, मतलब एक वायर आ रहा है बाहर से, एक वायर आपका सॉकेट से आ रहा है, जिसके कारण से होता क्या है ना कि आप इसको कहीं ले नहीं जा सकते, तार का झमेला बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम को आज मैं सॉल्व करूंगा। यहाँ पे jio के airfiber को यहाँ पे portable बनाऊंगा, जिससे कि आप उसको कहीं भी ले जा सकते हो, पिकनिक वगैरह में जा रहे हो या फिर कार में आप कहीं पे जा रहे हो, तो ये चीज़ आप कहीं भी इस्तेमाल कर पाओगे। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मैं कैसे किया एंड आपको मज़ा बहुत आएगा।
तो गाइस आप सोच रहे होगे कि ये डब्बा क्या है भाई, तो मैं आपको इसको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। अरे भाई साहब, यहाँ पे तो पूरा सेटअप है भाई, देख सकते हो airfiber का। ये airfiber का आउटडोर यूनिट जो बाहर लगता है, ठीक है, इसी में जो है पूरा कार्यक्रम होता है इसके थ्रू। एंड ये है इसका एडेप्टर जो कि यहाँ पे बिजली से चलता है, मतलब यही इसको बिजली प्रदान करता है। एंड इसके साथ मैं इसको सबसे पहले निकाल दूं एंड यहाँ पे दिखा देता हूँ इसका जो राउटर है, जो आउटडोर सॉरी इंडोर यूनिट रहता है, वो ये राउटर देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों जो चीज़ है मैंने इसको अंदर डाल के एंड वायरिंग वगैरह कर दी है। बस क्या करना है कि यहाँ पे आपको केबल लगानी है and you are good to go, मतलब आराम से इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो सारा सेटअप वगैरह मैंने यहाँ पे करके रखा है एंड यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट अभी एक बार इसको ट्राई करके देखना है कि इसके अंदर से हम लोग को नेटवर्क वगैरह अच्छा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, तो वो चीज़ बेसिकली अभी ट्राई करना बाकी है। आपके सामने चलिए इसको ट्राई करके देखते हैं कि यहाँ पे नेटवर्क वगैरह किस तरह से आता है, स्पीड वगैरह हम लोग को यहाँ पे किस तरह से मिलती है। तो चलिए चलते हैं यहाँ पे इसको कनेक्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे वायर से, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं इसको अपने स्टूडियो पे ले आया हूँ, because इसका जो वायर था मेरे स्टूडियो से कनेक्टेड था, उसको निकालने में मेरे को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था। बाकी आप निकाल लोगे आराम से तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब इसको ऑन तो कर दिया है, बट अभी तक इसमें सिग्नल नहीं आया है, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा सिग्नल आने के लिए, थोड़ा सा टाइम लगता है जैसे स्टार्ट करो तो। देख सकते हो यहाँ पे सिग्नल्स जो है वो आ चुके हैं। एंड अभी क्या करना है कि अभी मैं अपने स्मार्टफोन को यहाँ पे चेक करता हूँ कनेक्ट करके इंटरनेट कि ये जो है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है airfiber 5G से एंड ये जो है वो हो चुका है कनेक्टेड, देख सकते हो यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है। अब यहाँ पे सीधा हम लोग क्या करेंगे, इसका स्पीड टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास जो स्पीड टेस्ट की एप्लीकेशन है ओकला की, उसको ओपन करते हैं एंड यहाँ पे चेक करते हैं कि भाई स्पीड कितनी मिल रही है हम लोग को, ठीक है। Because वो मैटर करता है यार, कम स्पीड मिलेगी तो फिर कोई मज़ा नहीं आएगा ना। तो यहाँ पे ये चीज़ है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एंड स्पीड टेस्ट स्टार्ट हो गया एंड यहाँ पर देख सकते हो स्पीड आ रही है अच्छी, थर्टी एम बी पी एस का मेरा प्लान है तो थर्टी एम बी पी एस आ रहा है, यानी कि इसको डब्बे के अंदर भी डाल दो ना तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, नेटवर्क कम नहीं आएंगे, नेटवर्क आपको ठीक ठाक यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसको घर के अंदर भी रखो तो आराम से काम कर जाता है। वो कहीं कहीं पे जहाँ पे नेटवर्क बहुत ज़्यादा कम रहता है, इसके लिए इसको बाहर भी रखना पड़ता है। वैसे मेरे एरिया में ठीक ठाक आपको नेटवर्क देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से आप अपने jio airfiber को अब बना सकते हो portable.
तो गाइज इस तरह से मैंने jio के airfiber को यहाँ पे portable बना दिया, जिससे कि आप इसको कहीं भी ले जा सकते हो, थोड़ा सा फनी वे में, मतलब बाल्टी के अंदर डाल के, बट आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। कोई भी अदर चीज़ है आपके पास, ट्रॉली वगैरह, उसमें इसको डाल सकते हो एंड छोटा सा, तो ये आपका थोड़ा सा और सिंपल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप उसको कहीं भी ले जा सकते हो, समझ में आया? चलो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो हम सबसे लाइक जरूर कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।